जय श्री राम। आज हम बनाने जा रहे हैं भुने हुए चने के लड्डू, जो कि हमारे लिए बहुत हेल्दी होते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर चने ले लिए हैं, बिना छिलके के भुने हुए, और इनको इस तरह से छलनी में डाल के मैं छान लूँगी, अगर डस्ट है तो वो निकल जाएगा। अब इनको मैं मिक्सी के जार में डाल करके अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी, बिल्कुल बारीक ग्राइंड कर लूँगी इस तरह से। और फिर इनको किसी एक बर्तन में इस तरह से हम निकाल लेंगे ग्राइंड करने के बाद। उसके बाद आप यहाँ पर बूरा, खांड, शक्कर जो भी डाल सकते हैं। मेरे पास यहाँ कुंजे थे जो कि भाई दूज पे यूज होते हैं, तो मैंने उनको मिक्सी में इस तरह से कूट करके ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल बारीक पाउडर बना लिया है और अपने पिसे हुए चने में ऐसे डाल दिया है। अब इनको मैं अच्छे से इसमें बिल्कुल मिक्स कर लूँगी। आप यहाँ पर मीठा अपने टेस्ट अनुसार ही डाल लें। मैंने जैसे 250 ग्राम यहाँ पर चने लिए थे, तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम ही मीठा डाला है और एक नारियल ले लिया है और कुछ बादाम, उनको भी मैंने इस तरह से दरदरा ग्राइंड कर लिया है। जैसे ही हमारी बूरा, शक्कर जो भी आप मीठा डालें वो इस तरह से अच्छे से मिक्स हो जाएगा। उसको हम अच्छे से मिलाएंगे ताकि कहीं पर मीठे की कोई गांठ ना रहे और देसी घी को गरम करके इस तरह से फिर इसमें डाल लेंगे। घी हम उतना ही डाल लेंगे जितना कि हमें लड्डुओं में घी की ज़रूरत होती है और इस तरह से हम मिला लेंगे। अगर घी हमें कम लग रहा है तो हम दोबारा से भी डाल सकते हैं। इसके बाद घी मिक्स करके मैंने यहाँ पर ग्राइंड किए हुए बादाम और नारियल को इसमें मिक्स कर लिया है डाल के। देखिए मेरे लड्डू के लिए बिल्कुल अच्छे से ये तैयार हो गया है और अब मैं यहाँ पर लड्डू बनाना शुरू करूँगी। हमें इसको किसी भी कढ़ाई वढ़ाई में गरम नहीं करना है, सिर्फ घी को गरम करना है और इस तरह से हम लड्डू बनाएंगे।
आप यहाँ देख रहे हैं मेरे लड्डू बिल्कुल एकदम जैसे हमें चाहिए वैसे ही तैयार हुए हैं। और एक के एक बाद हम इस तरह से लड्डू बना लेंगे। तो लीजिए आपकी सर्दियों में लड्डुओं की डिश इस तरह से तैयार हो जाएगी। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।